मित्रों, पिछले सत्र में हमने देखा कि यह सर्वसमिका को कैसे इस्तेमाल करते हैं। इस सत्र में हम यह सर्वसमिका को इस्तेमाल करते हुए की जाने वाली कुछ आम गलतियों की ओर नजर डालेंगे। पहले प्रश्न को देखिए। क्या आप मुझे सही विकल्प बता सकते हैं? सही विकल्प बी है। आप में से कुछ लोगों का उत्तर शायद ए विकल्प आया होगा। चलिए देखते हैं क्यों। हम जानते हैं कि उत्तर खोजने के लिए हमें इस सर्वसमिका को इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, लेकिन यहां पर हमें ए और बी के रूप में क्या लेना चाहिए? यहीं पर हम गलती कर देते हैं। हम ए को एक्स के रूप में लेते हैं और बी को वाई के रूप में लेते हैं, तो हमें यह मिलता है। अब हम इन गुणक को ऐसे गुणा करते हैं और इस तरह हमें उत्तर मिलता है विकल्प ए। लेकिन यह सही उत्तर नहीं है। हमें ए 3x के रूप में और बी 2y के रूप में लेना चाहिए। इस सर्वसमिका को हल करने के बाद हमें यह उत्तर मिलेगा, इसलिए सही विकल्प बी है। तो हमने देखा कि हमें यह ध्यान रखना है चर के साथ-साथ हम के गुणक पर भी गौर करें। अब अगले प्रश्न को देखिए। क्या आप इस व्यंजक को हल कर सकते हैं? इस प्रकार की समस्या को हल करने के लिए हमने यह सर्वसमिकाएँ पढ़ी हैं। इनमें से कौन सी सर्वसमिकाएँ इसको हल करने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है? फिलहाल ऐसा लग रहा है कि यह व्यंजक इनमें से किसी भी सर्वसमिका में ठीक नहीं बैठता। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि हम इसको सर्वसमिका का इस्तेमाल करते हुए हल नहीं कर सकते? नहीं, ऐसा नहीं है। हम इस सर्वसमिका को इस्तेमाल करते हुए हल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। हम बहुत सरलता से दूसरे कोष्ठक को इस प्रकार नए क्रम में रख सकते हैं। अब जब हम इसे देखेंगे तो हम कह सकते हैं कि हमारा व्यंजक इस रूप में है, a जोड़ b गुणा a घटा b, जहां a 2c है और b 3d है। तो अब हम इस सर्वसमिका को इस्तेमाल करके इसको हल कर सकते हैं।
इस प्रकार उत्तर इन दो पदों में दिया जा सकता है। तो दिए हुए व्यंजक में हमें हमेशा यह परख लेना चाहिए यदि पदों को नए क्रम में लिखा जा सकता है या नहीं, ताकि इसे प्रमाणिक सर्वसमिका के रूप में लिखा जा सके। इस सत्र में हमने कुछ आम गलतियों की ओर नजर डाली जो यह सर्वसमिका इस्तेमाल करते हुए हो सकती हैं।